हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में, और जिसमें हम आज की क्लास में पढ़ने वाले हैं STATIC GK का topic world heritage sites in India. तो पिछली क्लास में हमने चार साइट्स के बारे में पढ़ा था जो सभी रिलेटेड थी, केव से रिलेटेड थी, यानी चार गुफाओं के बारे में हमने पढ़ा था, अजंता, एलोरा, एलिफेंटा और भीमबेटका। चारों जो गुफाएं हैं वो विश्व विरासत स्थल में शामिल थी, WORLD HERITAGE SITES में शामिल थी। तो वहाँ पर हमने आपको पिछली क्लास में बताया था कि किस प्रकार से WORLD HERITAGE SITES को डिक्लेयर किया जाता है यूनेस्को के द्वारा। और साथ ही साथ हमने वहाँ पर आपको बताया था कि हम इसको एक नए क्रम में पढ़ने वाले हैं, मीन्स जो एक टाइप की साइट्स हैं उनको हम एक ही साथ पढ़ेंगे, रिलेट करके पढ़ेंगे, जिससे हमको लर्न करने में आसानी रहे। तो हम चार साइट्स ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके थे पिछली क्लास में, जो सभी केव से रिलेटेड थी, गुफा से रिलेटेड थी। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं जो मुगल काल की साइट्स हैं और WORLD HERITAGE SITES में शामिल हैं। तो आज हम छः साइट्स के बारे में पढ़ेंगे जो कि हैं आगरा किला, TAJMAHAL, FATEHPur SIKRI, LAL KILA, हुमायूं मकबरा और KUTUBMINAR. तो ये सभी सल्तनत काल की, यानी कुछ दिल्ली सल्तनत की इसमें साइट्स हैं और कुछ हैं मुगल काल की साइट्स। तो इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले देखते हैं जो हमारा आज का पहला टॉपिक होगा, आगरा किला यानी AGRA FORT के बारे में। तो ये भी एक WORLD HERITAGE SITES है और इसको 1983 में यूनेस्को ने WORLD HERITAGE SITES में शामिल किया था। तो ये जो आगरा किला है इसका इतिहास काफ़ी पुराना है। और पहले जब इंडिया में राजपूतों का शासन हुआ करता था तो सबसे पहले जो ये किला है ये सिकरवार वंश के राजपूतों के पास हुआ करता था। और फिर क्या हुआ, फिर भारत में मुस्लिम आक्रमण हुआ, महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी, उसके बाद दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हुई तो गुलाम वंश, उसके बाद सारे वंश आते चले गए। फिर 1526 में मुग़ल वंश की स्थापना हुई भारत में, यानी बाबर ने भारत में आक्रमण किया। देन फिर क्या हुआ कि इस किले पर उसने अपना अधिकार कर लिया। पहले इसमें इब्राहिम लोदी का शासन हुआ करता था, फिर इब्राहिम लोदी को हराया बाबर ने और फिर बाबर ने इस किले पर कब्जा कर लिया। तो इसका पहले नाम भी आपको याद रखना है, पुराना नाम इसका हुआ करता था, पहले नाम इसका बादलगढ़ हुआ करता था जब ये किला राजपूत वंश के शासकों के पास हुआ करता था। तो फिर क्या कराया, अकबर ने इसका पुनर्निर्माण कराया। जब अकबर का शासन आया तो सभी जो मुग़ल काल के जो मुग़ल शासक थे सभी ने इस किले पर राज किया, जिस प्रकार से उनकी डायनेस्टी आती गई। तो अकबर ने इसको पुनः बनवाया था, यानी अकबर ने इसका पुनर्निर्माण कराया था कब, 1573 में। तो 1573 में अकबर ने इस किले का पुनर्निर्माण कराया और उसने शासन किया। फिर अकबर के पुत्र जहांगीर, जहांगीर के बाद शाहजहां और शाहजहां के बाद औरंगजेब, सभी ने इस किले पर शासन किया है जो मुग़ल वंश के शासक थे। तो इसीलिए अकबर को माना जाता है कि अकबर ने इसका निर्माण कराया, लेकिन ये पहले से ही बना हुआ था, पहले ये राजपूतों के पास था, देन फिर मुग़ल वंश के शासकों के पास ये किला आया है। और अगर बात करें इस किला की यानी AGRA FORT की, तो यह TAJMAHAL से ही कुछ दूरी पर पड़ता है और इसमें दो गेट हैं, यानी दो गेट से इसमें प्रवेश होता है, जिसमें दोनों गेट्स का नाम आपको याद रखना है। एक है दिल्ली गेट, देखिए नाम इसका है दिल्ली गेट, लेकिन ये दिल्ली में नहीं है, ये आगरा किला का एक गेट का नाम है। और दूसरा है लाहौर गेट, और लाहौर गेट का नाम बदलकर अमर सिंह द्वार कर दिया गया है, तो इसके इस नाम से भी इसे जाना जाता है। और साथ ही साथ ये जो दिल्ली गेट है इसका प्रयोग होता है छावनी के रूप में, यानी ये दर्शकों के लिए नहीं है, इसको सेना की एक छावनी बनाया गया है। तो जो दिल्ली गेट है वो छावनी के रूप में दर्शकों के लिए नहीं है, दर्शकों के लिए लाहौर गेट यानी अमर सिंह द्वार से प्रवेश दिया जाता है। और ये पर्यटन स्थल भी है, यहाँ आप जा भी सकते हैं। तो ये हमारी एक साइट्स हो गई। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, फिर आती है TAJMAHAL. तो इसके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी लोग इससे परिचित होंगे। TAJMAHAL आगरा में स्थित है। इसका निर्माण किसने कराया था? तो शाहजहाँ ने अपनी पत्नी मुमताज़ महल की याद में TAJMAHAL का निर्माण कराया था और इसको भी 1983 में WORLD HERITAGE SITES में शामिल किया गया था यूनेस्को के द्वारा। तो इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी लोगों को बचपन से ही पता है TAJMAHAL के बारे में। और इसके वास्तुकार थे, तो आपको नाम याद रखना है, उस्ताद अहमद लाहौरी, यानी उस्ताद अहमद लाहौरी ने इस TAJMAHAL का डिजाइन बनाया था। और इसमें जो संगमरमर लगा है वो संगमरमर कहाँ से आया था? तो राजस्थान के मकराना से जो संगमरमर आया था उसका यूज इस TAJMAHAL में किया गया है। और साथ ही साथ इसमें बहुत ही जो सुंदर नक्काशी हमको देखने को मिलती है, बहुत ही सुंदर इसमें शैली का प्रयोग किया गया है, जिसका नाम है पित्रा दुरा शैली। तो अगर कभी थोड़ा सा टफ क्वेश्चन बनता है तो ये पूछा जा सकता है कि TAJMAHAL में किस शैली का प्रयोग किया गया है, यानी जिसमें नक्काशी की गई है किस शैली में, तो ये पित्रा दुरा शैली है, जो कि इतावली यानी जो जिसे हम इटली कहते हैं, तो वहाँ के जो चित्रकार थे उन्होंने इसको इस शैली का यूज किया था। और ये शैली होती क्या है, तो इसमें क्या होता है, पत्थरों पर जड़ाऊ काम किया जाता है, यानी इसका मीन्स होता है हार्ड स्टोन। जो पत्थर पर नक्काशी की जाती है, पत्थर पर जो नक्काशी है जो कि TAJMAHAL में है, तो पत्थर में जो नक्काशी की जाती है उसे ही कहते हैं पित्रा दुरा शैली। तो इस शैली का यूज किया गया है TAJMAHAL के निर्माण में, और इसका निर्माण मुगल शासक शाहजहाँ ने करवाया था। और इसके पास में ही है, यानी दोनों ही आगरा में स्थित हैं, आगरा किला तो नाम से ही है और TAJMAHAL भी आगरा में ही स्थित है। और ये दोनों साइट्स थोड़ी दूर में, यानी आगरा किला से आप TAJMAHAL को अच्छी तरीके से देख भी सकते हैं, क्योंकि आगरा किले में एक मुसम्मन बुर्ज भी था जहाँ से शाहजहाँ TAJMAHAL का दीदार किया करता था। तो ये दोनों आस ही पास स्थित जो बिल्डिंग है। उसके बाद आती है हमारी अगली साइट FATEHPur SIKRI. तो ये कोई साइट नहीं है, ये एक अकबर के द्वारा बसाया गया एक शहर है। तो इसे FATEHPur SIKRI को अकबर ने बसाया था क्योंकि ये आगरा से ही कुछ दूरी पर पड़ता है FATEHPur SIKRI. तो अकबर ने इसे नाइनटीन फिफ्टीन सिक्सटी नाइन में यानी पंद्रह सौ उनहत्तर में इस शहर को बसाया था मुग़ल शासक अकबर ने, और इसको 1986 में WORLD HERITAGE SITES में शामिल किया गया था यूनेस्को के द्वारा। तो देखिए अकबर का शासन भारत में सबसे ज़्यादा रहा, यानी सबसे ज़्यादा अकबर ने ही भारत में शासन किया था, लगभग बावन सालों तक अकबर ने शासन किया। तो इसीलिए उन्होंने कई सारी बिल्डिंग्स का निर्माण कराया अकबर ने, और साथ ही साथ कई सारे शहरों में उसने शासन किया। और अकबर को महान भी कहा जाता है कि इसने जो सौहार्दपूर्ण भावना है वो बनाए रखी। तो इसने ही इस शहर को बसाया था, यानी कि अकबर ने। और इसमें एक फिर इन अकबर ने इसमें बुलंद दरवाजे का भी निर्माण कराया था। कहाँ? FATEHPur SIKRI में, यानी जो बुलंद दरवाज़ा है वो FATEHPur SIKRI में बना हुआ है, तो ये आपको याद रखना है। उसके साथ ही साथ गुजरात विजय पर इसका निर्माण कराया था अकबर ने, यानी जब गुजरात पर विजय पाई थी अकबर ने, उसके बाद उसने इस दरवाजे का निर्माण कराया था गुजरात विजय पर। तो बुलंद दरवाजे के बारे में कुछ फैक्ट जानते हैं। तो ये जो दरवाज़ा है इसका निर्माण पंद्रह सौ तिहत्तर में कराया गया था और ये 54 मीटर ऊंचा है, 54 मीटर ऊंचा है, यानी कि हम कहते हैं ज़मीन से 280 फुट इसकी ऊंचाई है बुलंद दरवाज़ा की। और इसे ऐसा माना जाता है इस बुलंद दरवाजे को कि ये मस्जिद मक्का की, यानी जो मक्का मदीना की मस्जिद है उसकी नकल इस बुलंद दरवाजे को कहा जाता है। तो अकबर ने इस बुलंद दरवाजे का निर्माण कराया था और FATEHPur SIKRI शहर को भी अकबर ने ही बसाया था। तो इसकी आपको ऊंचाई याद रखनी है और ये मस्जिद मक्का की नकल इसको कहा जाता है। तो ये तीन साइट्स हमारी कंप्लीट होती हैं, तीनों ही आगरा में ही है, यानी जो AGRA FORT है TAJMAHAL वो तो आगरा में स्थित है, जो FATEHPur SIKRI है आगरा से ही थोड़ी दूर पर FATEHPur SIKRI भी स्थित है। अब बढ़ते हैं हम अगली साइट्स की ओर, और, और अगली साइट है हमारी LAL KILA यानी कि RED FORT. तो देखिए वो पीछे हमने पढ़ा AGRA FORT के बारे में, आगरा किला के बारे में, ये है LAL KILA। दोनों सेम ही लगते हैं, काफ़ी कन्फ्यूजन दोनों में देखने को मिलता है। तो देखिए ये जो LAL KILA है ये स्थित है पुरानी दिल्ली में, पुरानी दिल्ली में स्थित है LAL KILA, और इसे बनवाया गया था शाहजहाँ के द्वारा।
शाहजहाँ के द्वारा इस लाल किले का निर्माण किया गया था दिल्ली में। तो देखिए दिल्ली सल्तनत पहले रही, फिर फिर जब दिल्ली सल्तनत समाप्त हुई तो उसके बाद मुग़ल शासन आया भारत में। तो मुग़ल शासक ही थे शाहजहाँ जिसने TAJMAHAL का निर्माण कराया था और उसी ने ही लाल किला का निर्माण भी कराया था। और ये लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ है, यानी इसमें लाल बलुआ पत्थर का यूज किया गया है और TAJMAHAL में संगमरमर का यूज किया गया। और साथ ही साथ मोती मस्जिद वो इसी फोर्ट के अंदर है, मोती मस्जिद, मोती मस्जिद इसी में स्थित है। और इसे साल 2007 में, यानी काफ़ी बाद में 2007 में इसे यूनेस्को के द्वारा WORLD HERITAGE SITES में शामिल किया गया। और बात करें तो ये पहले यानी 1947 में जब देश आज़ाद हुआ तब इसे सेना का कार्यालय बनाया गया, यानी ये पहले सेना का कार्यालय हुआ करता था। फिर क्या हुआ कि 2003 में इस किले को पर्यटन विभाग को सौंपा गया, पर्यटन विभाग को इस किले को सौंप दिया गया और अब इसमें सेना का कार्यालय नहीं है, ये पर एक पर्यटन स्थल भी है और ये हमारे राष्ट्र की एक धरोहर के रूप में भी देखा जा सकता है। ये आप देख सकते हैं हमारे इंडिया का फ्लैग यहाँ पर लगा हुआ है और 15 अगस्त 26 जनवरी को यहाँ से भाषण भी दिया जाता है हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। और अभी थोड़े से जो यानी 26 जनवरी को अभी थोड़ा विवाद भी देखने को मिला, जब यहाँ पर काफ़ी सारे प्रोटेस्ट हुए, तब ये चर्चा में रहा RED FORT. तो आपको इसके बारे में ये बातें याद रखनी है। शाहजहाँ ने इसका निर्माण कराया था, दिल्ली में स्थित है, लाल बलुआ पत्थर से इसका निर्माण कराया गया था और मोती मस्जिद वो इसी के अंदर स्थित है। तो ये ये हमारी साइट्स कंप्लीट होती है। उसके बाद हम आगे देखते हैं HUMAYUN TOMB यानी हुमायूं का मकबरा। तो बाबर मुगल शासक था जिसने मुगल वंश की स्थापना की थी, मुगल वंश का संस्थापक बाबर को माना जाता है। फिर उसका पुत्र था हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर, अकबर के बाद जहांगीर, जहांगीर के बाद शाहजहां और फिर औरंगजेब। तो ये काफ़ी ताकतवर और काफ़ी चर्चा में रहे जो मुगल शासन शासक थे वो हैं। औरंगजेब के बाद भी शासक आए मुगल वंश के, लेकिन वो उतने ज़्यादा ताकतवर नहीं थे। तो ज़्यादातर जो आपको जो बिल्डिंग्स हैं वो इन्हीं शासकों ने बनवाई हैं जो मुगल वंश के अच्छे शासक थे, जिनको हम अच्छे शासक मानते हैं। तो ये जो हुमायूं मकबरा है, तो ये HUMAYUN TOMB है, तो इसको किसके द्वारा बनवाया गया था? तो इसको बनवाया था हुमायूं की पत्नी हमीदा बानो बेगम ने। हुमायूं की पत्नी ने, पत्नी का क्या नाम था? हमीदा बानो बेगम। देखिए जो हुमायूं नामा यानी हुमायूं की जो जीवनी लिखी गई है, हुमायूं की जो आत्मकथा यानी कि हुमायूं की जीवनी लिखी गई है, वो हुमायूं की बेटी के द्वारा लिखी गई है। और ये जो हुमायूं का मकबरा बनवाया गया है ये भी दिल्ली में स्थित है।
दिल्ली में स्थित है। ये बनवाया गया है इसकी पत्नी हमीदा बानो बेगम के द्वारा और इसे WORLD HERITAGE SITES में शामिल किया गया था 1993 में। तो इसकी पत्नी ने इस किले का निर्माण कराया था, सॉरी मकबरे का निर्माण कराया था और ये मुगल वास्तुकला का प्रथम उदाहरण है। मुगल वास्तुकला का प्रथम उदाहरण है क्योंकि देखिए बाबर आए, बाबर ने ज़्यादा निर्माण नहीं कराए बिल्डिंग से, फिर हुमायूं ने भी निर्माण नहीं कराया, लेकिन हुमायूं के मरने के बाद, हुमायूं की मृत्यु के बाद उसकी पत्नी ने उसकी याद में ये मकबरा बनवाया था। मुगल वास्तुकला का इसे प्रथम उदाहरण कहा जाता है। और फिर उसके बाद जब अकबर का शासन आया तो उसने बहुत सारी बिल्डिंग्स बनवाई यहाँ पर। तो मुगल वास्तुकला का प्रथम उदाहरण है, यानी इसे भी लाल बलुआ पत्थर का यूज इसमें भी किया गया है और ये दोहरे गुंबद का इसमें इस्तेमाल किया गया है। तो ये फर्स्ट एग्जाम्पल है, यानी पहला ऐसा मकबरा है जिसमें दोहरे गुंबद का यूज किया गया है, क्योंकि ये एक नई शैली थी इंडिया के लिए जब यहाँ पर जो मुग़ल वास्तुकला ने अपना निर्माण किया। और इसमें क्या है, दोहरा गुंबद है, तो ये दोहरे गुंबद का फर्स्ट टॉम्ब है, पहला ऐसा मकबरा है जिसमें दोहरा गुंबद का यूज किया गया है। और इसमें चार बाग शैली का भी यूज किया गया है, यानी चार बाग शैली का भी एक एग्जाम्पल है। चार बाग शैली का मीन्स ये होता है टॉम्ब के साथ साथ वहाँ पर पार्क बना देना, एक बाग टाइप बना देना। तो ये मुग़ल काल की जो शैली थी, जो मुग़ल काल की विशेषता थी उसकी वास्तुकला की, वो हमको यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये हमारी फाइव साइट्स कंप्लीट हो चुकी हैं। अब उसके बाद हमारी आज की लास्ट साइट है जो कि है KUTUBMINAR. तो KUTUBMINAR इसे यूनेस्को के द्वारा WORLD HERITAGE SITES में शामिल किया गया था 1993 में, यानी उन्नीस सौ तिरानवे में इसे यूनेस्को के द्वारा WORLD HERITAGE SITES में शामिल किया गया। और ये भी कहाँ है? ये भी है दिल्ली में और ये है मेहरौली वाले भाग में, मेहरौली भाग में, यानी ये जो तीन साइट्स हैं ये दिल्ली में ही पड़ती हैं, थोड़ा थोड़ा इनमें डिफरेंस है। तो ये KUTUBMINAR मेहरौली भाग में स्थित है दिल्ली, और ये ईंट से बनी विश्व की सबसे ऊंची दीवार है, विश्व की सबसे ऊंची मीनार है, विश्व की सबसे ऊंची मीनार। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है कि विश्व की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है, और वो भी ईंट से बनी। तो ईंटों से इसका निर्माण किया गया था, ईंट से बनी विश्व की सबसे ऊंची मीनार है। अब बात कर लेते हैं किसने इसका निर्माण कराया था। तो देखिए जब भारत में मुस्लिम आक्रमण हुआ तो उसके बाद महमूद गजनवी आए, मोहम्मद गौरी आए। तो मोहम्मद गौरी का एक गुलाम हुआ करता था कुतुबुद्दीन ऐबक। तो वो गुलाम वंश का संस्थापक भी था कुतुबुद्दीन ऐबक, यानी उसने ही दिल्ली सल्तनत की शुरुआत की थी, गुलाम वंश की स्थापना की थी भारत में। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण शुरू कराया था, क्योंकि कंप्लीट नहीं करा पाया, पहले ही उसकी मृत्यु हो गई थी। और ये बनी किसकी याद में? तो कुतुबुद्दीन, इसका नाम जो KUTUBMINAR है वो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की याद में कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस KUTUBMINAR का निर्माण कराया था। और उसने इसका निर्माण शुरू किया था, लेकिन फिर इल्तुतमिश ने, जो इसी गुलाम वंश का शासक था इल्तुतमिश, इसने इसका निर्माण पूरा कराया। इल्तुतमिश ने इसका पूरा निर्माण कराया। और उसके बाद क्या हुई कि एक बार जब बिजली गिरी तो इसका कुछ भाग क्षतिग्रस्त हो गया था, तो फिर जो क्षतिग्रस्त भाग था उसे फिर पूरा बनवाया फिरोज शाह तुगलक ने। फिरोज शाह तुगलक ने फिर उसका पुनर्निर्माण कराया, यानी KUTUBMINAR का पुनर्निर्माण कराया फिरोज शाह तुगलक ने। तो इसलिए देखिए यहाँ पर KUTUBMINAR, वैसे तो अगर बात की जाए KUTUBMINAR का निर्माण किसने कराया तो आप ऑप्शन के हिसाब से देख सकते हैं वहाँ पर अगर कुतुबुद्दीन ऐबक है तो वो सही होगा, अगर कुतुबुद्दीन ऐबक ऑप्शन में नहीं है तो फिर इल्तुतमिश ने इसका निर्माण पूरा कराया था और फिर क्षतिग्रस्त हो गई थी, तो उसके बाद जो पुनर्निर्माण है वो फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। और ये पाँच मंजिला इमारत है, पाँच मंजिला मीनार है, वर्तमान में इसमें पाँच मंजिल है। और इसकी लंबाई की बात कर ली जाए अगर, तो इसकी जो लंबाई है वो 72.5 मीटर इसकी लंबाई है। और अगर फिट में बात करें तो 237.86 फीट इसकी ऊंचाई है और इसमें 379 सीढ़ियाँ हैं। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि KUTUBMINAR में कितनी सीढ़ियाँ हैं, तो 379 यानी तीन सौ उन्यासी सीढ़ियाँ हैं KUTUBMINAR में, और इसकी लंबाई 72.5 मीटर। और इसे ऐसा माना जाता है कि ये जाम मीनार से प्रेरित है, यानी कुतुबुद्दीन ऐबक ने जाम मीनार की एक यहाँ पर नकल करके ये कुतुब, KUTUBMINAR का निर्माण कराया है। जाम मीनार कहाँ है? तो ये अफ़गानिस्तान में, पहले भी अफ़गानिस्तान में ये बनी हुई थी, तो उसी की एक नकल माना जाता है या उसी से प्रेरित इस KUTUBMINAR को माना जाता है। तो ये ऑल ओवर इन्फॉर्मेशन थी जो WORLD HERITAGE SITES थी हमारी आज की, जिनमें मोस्टली जो फाइव साइट्स थी वो रिलेटेड थी और मुगल काल से, और एक ये जो KUTUBMINAR है ये रिलेटेड है दिल्ली सल्तनत से, यानी इसका निर्माण गुलाम वंश के शासक कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। तो इस प्रकार से हमारी सिक्स साइट ये और फोर पहले ही कंप्लीट हो चुकी हैं। तो इस प्रकार से टेन WORLD HERITAGE SITES हैं जो इंडिया में हमारे वो कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हमारी बचती हैं ट्वेंटी एट, जिनको हम इसी क्रम में पढ़ते हुए चलेंगे एक सीरियल वाइज, जिससे हम इसको अच्छी तरीके से रिलेट कर पाएँ और लर्न कर पाएँ। तो अगली क्लास में हम लोग पढ़ेंगे जो हमारे भारत के मंदिर हैं, तो सभी मंदिर को एक साथ ही पढ़ेंगे जो WORLD HERITAGE SITES में शामिल हैं। तो इस क्रम से हमको अच्छी तरीके से याद होता हुआ भी चला जाएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। नए टॉपिक का मतलब इसी के आगे की जो बची हुई साइट्स हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।